क्वेश्चन है a uniform disc of radius 50 centimetre at rest, यानी कि इनिशियली क्या है इस केस में, ओमेगा इनिशियल जीरो है। It turn about an axis which is perpendicular to its plane and passing through its center. यानी कि एक डिस्क होगी, इसके सेंटर से पास करिए और plane के perpendicular है, इसके बाद फ्री टू रोटेट है। It is subjected to a torque which is produce a constant acceleration 2 radian per second square. तो यानी कि टॉर्क इस केस में कौन produce subjected to a torque, यानी कि फोर्स लगा हुआ टेंजेंशियली इसको अगर इस केस में टॉर्क लेके आना है, यानी कि टॉर्क की angular acceleration आया तो यानी कि इस तरीके से इसके ऊपर ऐसे टेंजेंशियली फोर्स लगा होगा जिसकी वजह से ये क्या हो रहा है, इसकी वजह से angular acceleration आ गया 2 रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर का। तो यानी कि यहाँ पे एक तो क्या आ गया, उस फोर्स की वजह से टेंजेंशियल acceleration आ गया और रोटेट कर रही है तो ये क्या होगा, इसका सेंट्रीपिटल acceleration होगा। तो यानी कि यहाँ पे एक डिस्क है, इस सेंटर से एक्सिस पास कर रही है तो ये क्या करे, free to rotate turn, free to क्या करिए, ये फ्री टू टर्न है अबाउट एन एक्सिस। तो इस केस में अब टॉर्क है इसके इस सब्जेक्टिव टू ए टॉर्क और कांस्टेंट acceleration है उस टॉर्क की वजह से 2। तो टॉर्क कैसे आएगा इस केस में, यानी कि टेंजेंशियली आपने एक फोर्स लगा दिया जिसकी वजह से आर क्रॉस एफ टॉर्क आ गया, तो यानी कि उस टॉर्क की वजह से क्या आ जाएगा, टेंजेंशियल acceleration, और एक घूम रही है तो एक क्या होगा, सेंट्रीपिटल acceleration। तो नेट acceleration जो होगा वो क्या होगा आपके पास, और दोनों क्या होंगे एक दूसरे के perpendicular, ये सेंट्रीपिटल acceleration और ये होगा टेंजेंशियल acceleration। तो यहाँ पे नेट आ जाएगा सेंट्रीपिटल acceleration का स्क्वायर प्लस टेंजेंशियल acceleration का स्क्वायर पूरे का अंडर रूट, दोनों है दूसरे perpendicular होंगे। तो यहाँ पे टेंजेंशियल acceleration तो क्या आ जाएगा, आर इंटू अल्फा के बराबर, आर की वैल्यू है 50 इंटू टेन की पावर माइनस टू, अल्फा की वैल्यू है 2, तो ये आ जाएगा आपके पास 1 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब ये देखो सेंट्रीपिटल acceleration जो होता है वो क्या हो जाएगा आपके पास ओमेगा स्क्वायर आर के बराबर। अब ओमेगा फाइनल 2 सेकंड के बाद ओमेगा देख लो कितना आएगा, तो ओमेगा फाइनल इनिशियल 0 तो अल्फा इंटू टी, अल्फा की वैल्यू है टी, टाइम की वैल्यू है 2, तो ये कितना आ जाएगा आपके पास 4 के बराबर। तो सेंट्रीपिटल acceleration जो आएगा वो कितना आ जाएगा, 4 का स्क्वायर 16 इंटू में अल्फा की वैल्यू है 2, अल्फा की वैल्यू कितनी है, आर की वैल्यू, सॉरी अल्फा नहीं आर, ओमेगा स्क्वायर यानी कि 16, 4 का स्क्वायर 16 इंटू आर की वैल्यू है 50 इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो यानी कि 800 इंटू टेन की पावर माइनस टू, तो ये कितना आ गया 8। तो ये फिर निकाल लो अंडर रूट, सेंट्रीपिटल acceleration 8 का स्क्वायर प्लस टेंजेंशियल acceleration 1 का स्क्वायर, तो अंडर रूट कितना आ जाएगा ये 64 प्लस 1 यानी कि अंडर रूट 65, तो आंसर आ जाएगा अप्रोक्सीमेट क्या आ जाएगा 8। सी ऑप्शन क्या होगा इसका करेक्ट होगा।